दोस्तों, मैं हर्षिता और आप देख रहे हैं Twins my world. इसके पहले मैंने F H R के ऊपर एक वीडियो बनाई थी जो कि आपने बहुत पसंद की और बहुत सारी जानकारी देने की कोशिश कर रही हूँ। लेकिन सिमिलरली मेरे साथ मेरे वीडियो पे एक कमेंट आया था कि उनके बेबी का जो Heart rate है वो तिरासी बीट्स पर मिनट है, क्या ये नॉर्मल है या सही है, क्या है? तो सबसे पहले मैं बात करूं कि कोई भी अगर आपकी रिपोर्ट्स जैसी भी आती है आपको इमीडिएटली अपने डॉक्टर को दिखाना होता है। वो आपको बताती हैं कि क्या नॉर्मल है क्या नहीं है, या फिर उसके अकॉर्डिंग वो वर्क करती हैं। तो सबसे पहले अपनी डॉक्टर को कंसल्ट करना किसी भी मैटर पे बिल्कुल मत भूलिए। देखिए, शर्म के मारे बहुत सारी चीज़ें हम लोग नहीं कह पाते हैं, कोई चीज़ भूल जाते हैं। तो आप जब भी फॉलोअप करा रहे हैं तो एक बार पेपर पे लिख के जाइए, आपको जो जो याद रहता है अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए, क्योंकि देखिए प्रेगनेंसी ऐसी चीज़ है, ये आपके और आपके बच्चे का सवाल है, तो इमीडिएटली अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। लेकिन अकॉर्डिंग टू जैसा कि उन्होंने जैसे क्वेश्चन पूछा था तो मैं बता दूं कि ये जो Fetal Heart rate है वो स्टार्ट होती है आपकी फिफ्थ वीक से। जैसे ही आपका पीरियड मिस होता है अराउंड फोर वीक के बाद आपको पता चल जाता है कि आप प्रेग्नेंट हो। फिफ्थ वीक से बेबी की धड़कन स्टार्ट हो जाती है। कुछ ग्रुप ऑफ सेल्स हैं जो कि थोड़ा सा वाइब्रेट करना शुरू करते हैं, वो हार्ट का फॉर्म ले लेती है और वो बच्चे के अंदर वो दिल बन के वो पूरे थ्रू आउट the life वहाँ से उसकी धड़कन स्टार्ट होती है, कुछ वाइब्रेशंस होती है। तो देखिए वो जो वाइब्रेशंस होती हैं उसकी एक परफेक्ट वैल्यू होती है, कभी कम ज़्यादा हो सकती है क्योंकि बच्चे अभी डेवलपमेंट वाले कंडीशन में होते हैं, बच्चा अभी फॉर्म हो रहा है तो कुछ ज़्यादा या कम हो सकता है। बच्चे की स्टैटिक जो अगर पोजीशन आप कहोगे या फिर Fetal Heart rate की पोजीशन कहिएगा तो वो आपको नाइन मंथ में ही थोड़ा सा स्टेबल होता हुआ दिखाई देगा। लेकिन through out the pregnancy fluctuations बहुत ज़्यादा होती हैं। लेकिन क्या होता है कि अगर बहुत ज़्यादा अगर दिल की धड़कन हो जाए या बहुत कम हो जाए उस वक्त क्या होता है? तो देखिए अगर कम हो जाए तो बहुत सारे केसेस में, देखिए मैं निगेटिव बात नहीं कर रही हूँ, लेकिन बहुत सारे केसेस में मिसकैरेजेस के भी चांसेस देखे गए हैं कि बहुत अगर नॉर्मल रेंज अगर मैं बात करूँ तो नॉर्मल रेंज अपने डॉक्टर से आप ज़रूर पूछ लीजिएगा कि क्या ये नॉर्मल है या नहीं है। लेकिन एक्सट्रीम लो की मैं बात कर रही हूँ, एक्सट्रीम लो भगवान ना करे किसी के साथ हो, लेकिन वो मिसकैरेजेस के कारण बन सकते हैं। अगर एक्सट्रीम हाई की मैं बात कर रही हूँ कि बहुत ज़्यादा अगर दिल की धड़कन बढ़ गई है तो उस वक्त ऐसा होता है कि जो ब्लड का सप्लाई है वो कंप्लीट नहीं मिल पाता है, हार्ट ज़्यादा धड़कता है उस वक्त, तो उस वक्त ऐसा हो सकता है कि मे बी हार्ट का फेल्योर भी हो सकता है। तो ये तो एक्सट्रीम केसेस हैं। तो जो उन्होंने क्वेश्चन पूछा था मैं बस उसका जवाब दे रही हूँ, आप लोग अगर जान गए तो अच्छी बात है, लेकिन इस तरह की निगेटिव चीज़ों से आप थोड़ा सा दूर रहिए, मतलब ये आपके काम की चीज़ें नहीं हैं। अपने डॉक्टर से अपनी रिपोर्ट्स रेगुलरली दिखाइए, वो आपको बेटर सलाह देंगी कि हाँ आपका रिपोर्ट अच्छा है या नहीं है। लेकिन ये मान के चलिए कि जो एक सौ दस, एक सौ बीस से लेके एक सौ साठ, एक सौ सत्तर तक बीट्स प्रति मिनट की जो नॉर्मल जो वैल्यू आती है वो नॉर्मल रेंज होती है, और प्लस माइनस जो भी हो आप अपनी डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिए। और कभी-कभी तो ऐसा होता है कि हम लोग किसी चीज़ को प्रॉब्लम समझते हैं बट वो इतनी बड़ी प्रॉब्लम होती नहीं है, क्योंकि देखिए डॉक्टर भगवान का दूसरा रूप होता है धरती पर, तो उन पे विश्वास करिए, उन पे आप विश्वास करिएगा और सब कुछ अच्छा होगा। डिलीवरी भी अच्छे से हो जाएगी, प्रेगनेंसी भी सुखद से निकल जाएगी। तो प्लीज़ कोई भी छोटी से छोटी सी बात या कोई भी अपने मन में किसी भी तरह के डाउट है वो अपने डॉक्टर से प्लीज़ मत छुपाइए। तो होप आपको मेरा ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा, चैनल पसंद आ रहा है, वीडियोस अच्छे लग रहे हैं, तो मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए और इंस्टाग्राम पे प्लीज़ मुझे फॉलो करना मत भूलिए। Thank you so much for watching Twins My World.